Hey guys, welcome back to the channel, मेरा ना मैं आकाश और आप देख रहें Technical Family आज की वीडियो मैं आपको YouTube के कुछ new settings के बारे में बताने वाला हूँ आप भी यहाँ पर YouTube पर काफी वीडियोस देखते होंगे और YouTube का जो नया feature है Shorts वीडियो वाला वो तो आप मैंसे काफी लोग बहुत ही पसंद करते होंगे YouTube पर आप मैंसे भी काफी लोग Shorts वीडियोस देखते होंगे तो Shorts वीडियो देखते देखते आपका यहाँ पर काफी Net Use हो जाता है और आप जब भी YouTube पर नॉर्मल वीडियोस भी देखते हैं पूरा सेटिंग्स में आपको यहाँ पर बतावना कैसे आपको क्या करना है तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल टेक्निकल फैमिल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से नीच आपको रेड़ तलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहोगा उस पर क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं वो सेटिंग्स जानने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर आपना यूट्यूब एप उपन कर लेना है हम जल्दी से चलके अपनी यूट्यूब एप पर आपको यहाँ पर मेरे स्क्रीन पर दिख रहोगा मेरा फोन यहाँ पर आपको दिखाई दे रहोगा तो सिंपल से आपको यहाँ पर अपना यूट्यूब एप्लिकेशन ऊपन कर लेना है YouTube application open करने के बाद आप वहाँ पे देख सकते right head side पे आपका यहाँ पे एक profile का section दिख रहा होगा अपने profile section पर click करने के बाद simple से आपको थोड़ा से नीचे चले आना है last में आपको यहाँ एक setting का option दिखाई देगा setting वाले option पर जाने के बाद आपको simple से यहाँ पे second number पे एक data seven option भी दिख रहा होगा data saving option पर आपको simple से click कर देना है आप वहाँ पे देख सकते है data saving modes के बारे में यहाँ बताया गया है simple से आपको data saving modes on कर लेना है on करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आप में साड़ी settings on हो जाएंगी होते हो तो यहां पर आपका है watching जाहेट रखते हो यहां पर आपकर यहां पर इस समय पर आप एपको मनबर तरह वायथा है यां अनि'll करते हो तो देटा सेविंग मोट के बारे में था इसको आपको आपकर करने के वाद आपके कर नेट अचर ने वाला है फिर में आपको बता देता हूँ, आपको थोड़ा सा बैक चले आना है और वहाँ पे आप नीचे थोड़ा देखोगे तो वहाँ पे वीडियो कॉलिटी प्रेफरेंसेस के बारे में बताया गया है उसपर आपको क्लिक कर देना है क्लिक करने के पास simple से आप महाँ पर देख सकते है data saver mode के बारे में बताया गया है data saver वाले option को click करके enable कर लेना है अपने mobile networks में भी और साथ में आपको नीचे wifi वाला option दिख रहा होगा उस पर भी आप click करके वहाँ पर enable कर सकते हैं दोने में आपको data saver वाला option on कर लेना है तो आप यहां पर काफी ज्यादा वीडियो भी देख सकते हैं यूट्यूब पर यह कुछ यूट्यूब की settings थी आपको भी वीडियो में पूरा देख के समझ में आ गया होगा कैसे कैसे आपको कौन सी settings enable करनी है यह दो settings enable करने के बाद आपका यहां भी कम से कम net usage होने वाला है हो भी यूट्यूब पर आप यहां पे कम से कम net में अपने ज्यादा से ज्यादा वीडियो देख सकते हो तो अगर आप यह settings के बारे में पहले से जानते थे आप हमें नीचे comment करके बता सकते हो तो I hope आपको वीडियो पूरा समझ में आ गया होगा अगर आपको वीडियो सबस्क्राइब कर सकते हो साथ में बेल आइकन भी ओन कर लेना उससे क्या होगा आपको आने वाले न्यू न्यू वीडियो की सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलती रहेगी जल्दी मिलते हैं नाइक्ष वीडियो में